हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम थ्री टाइप के स्ट्रक्चर को बनाना सीखेंगे जब हमें बोलना होता है। अपना ज्ञान अपने पास रखो, अपनी कोई भी चीज़ अपने पास रखो। इस सेंस में हमने तीन स्ट्रक्चर यहाँ पर यूज करना है। पहला होगा हमारा जब हमें कोई चीज़ अपने पास रखनी है। दूसरा जो स्ट्रक्चर होगा वो होगा जब हमें बोलना होता है कि मुझे तो ये काम करना भी नहीं आता। और जो तीसरा स्ट्रक्चर होगा वो होगा हमारा जब हम बोलते हैं फिलहाल इसी चीज़ से काम चला लो। कई बार बोलते हैं, कई बार क्या हम तो मोस्टली सेंटेंसेस बोलते हैं अपनी कन्वर्सेशन में। तो आज की वीडियो में हम ऐसे ही सेंटेंसेस को बनाना सीखेंगे। तो करते हैं स्टार्ट वन बाय वन। जो पहला स्ट्रक्चर होगा हमारा अपने पास रखो, यानी किसी भी चीज़ को अपने पास रखो के सेंस में जो भी सेंटेंस बनेगा वो बनेगा हमारा कीप your, कोई भी नाउन आएगा यहाँ पर, टू your self. ठीक है, इस फॉर्मूले के आधार पर हम सेंटेंस को बनाना सीखेंगे जब हमें बोलना होता है अपने पास रखो। पहला ही सेंटेंस ले लेते हैं हम पहले, अपना ज्ञान यानी कि कीप your. अब देखो नाउन यहाँ नॉलेज की बात है, जब किसी भी चीज के रखने की बात करेंगे वहां हम योर के बाद लगाएंगे नॉलेज टू your self. अब मैंने यहाँ तक सेंटेंस बोल दिया। अगर आप इसको आगे भी बनाना चाहते हो कि अपना ज्ञान अपने पास रखो, मुझे मत दो, don't give it me, यानी कि मुझे मत दो। इस तरीके से हम सेंटेंस को लेंथी कर सकते हैं। आपने केवल उतना ही नहीं बोलना है जितना मैं आपको बता रही हूँ, उससे एक्स्ट्रा बोलने की कोशिश करनी है, उसमें ऐड करते हुए चलना है। ठीक है, कुछ सेंटेंसेस की और प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि अच्छे से समझ आ सके। अपना गुस्सा अपने पास रखो, तो अपने पास रखो के लिए लगाएंगे हम कीप your गुस्सा एंगर, ठीक है, टू your self. अब मुझे मत दिखाओ, इसके लिए लगा सकते हैं हम don't show मी। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस है अपना घमंड अपने पास रखो, तो keep your pride to yourself, अपना घमंड अपने पास रखो। नेक्स्ट सेंटेंस है अपनी बातें अपने पास रखो, तो सेंटेंस बनेगा keep your thoughts to yourself, अपनी बातें अपने पास रखो। ऐसे काफ़ी सारे सेंटेंसेस जो हम अपनी कन्वर्सेशन में यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा अपना फ़ोन अपने पास रखो, तो हम बनाएंगे keep your phone to yourself. मुझे तुम्हारे फ़ोन की ज़रूरत नहीं है, I don't need to your phone. इस तरीके से काफ़ी सारे सेंटेंसेस जो हम कन्वर्सेशन में यूज करते हैं। जैसे कई बार हम किसी को सलाह देने लग जाते हैं तो सामने वाला कहता है अपनी सलाह अपने पास रखो, तो कैसे बनाएंगे हम keep your advice to yourself. मुझे किसी की सलाह की ज़रूरत नहीं है, I don't need anyone's advice. इस तरीके से काफ़ी सारे सेंटेंसेज होते हैं जो हम अपनी कन्वर्सेशन में यूज करते हैं। वैसे आपको उनको सोचना है, नोट डाउन करना है और बोलना है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्ट्रक्चर की तरफ। जब हमें बोलना होता है तुम्हें तो ये काम करना भी नहीं आता, तुम्हें तो ऐसा भी करना नहीं आता, उस सेंस में हमारा स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट don't doesn't अगर आप प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, और डिडंट अगर आप पास्ट की बात कर रहे हैं। आपको पता है डोंट किसके साथ लगता है और डजेंट किसके साथ लगता है। जो सिंगुलर नंबर पर्सन होता है, सिंगुलर सब्जेक्ट होता है, उसके साथ हम डजेंट का यूज करते हैं, बाकी सभी प्लूरल के साथ हम डोंट का यूज करते हैं। उसके बाद इवन नो how to, ये है इवन नो how to का मतलब होता है भी नहीं आता। उसके बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे, फिर ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे। ओके, जो डिड है पास्ट की बात हो तो सभी सब्जेक्ट के साथ हम डिड का यूज करेंगे। ओके, स्ट्रक्चर देख लिया हमने, अब देखते हैं हम एग्जाम्पल। फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, तुम्हें तो किसी को मनाना भी नहीं आता, यानी कि राजी करना भी नहीं आता। तो सेंटेंस बनेगा हमारा you don't even know how to convince anyone, यानी कि तुम्हें तो किसी को मनाना भी नहीं आता, तुम्हें तो खाना बनाना भी नहीं आता। तो सेंटेंस बनेगा हमारा you don't even know how to cook food. Next sentence हमारा, तुम्हें तो सही से गुस्सा होना भी नहीं आता। तो सेंटेंस क्या होगा हमारा, you don't even know how to anger anger properly, यानी तुम्हें तो सही से गुस्सा होना भी नहीं आता। नेक्स्ट सेंटेंस है, उसे तो किसी के साथ लड़ाई करनी भी नहीं आती। तो he doesn't even know how to fight anyone, यानी उसे तो किसी के साथ लड़ाई करनी भी नहीं आती। तुम्हें तो पढ़ना भी नहीं आता, तो कैसे बनाएंगे? You don't even know how to read. तुम्हें तो लिखना भी नहीं आता, you don't even know how to write. जैसे हमने बोला तुम्हें तो बोलना भी नहीं आता, तो कैसे बनाएंगे हम? You don't even know how to speak. इस तरह से काफी सारे सेंटेंसेस जो हम बना सकते हैं और बोल सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्ट्रक्चर की तरफ। जब हमें किसी को बोलना होता है इसी से काम चला लो या अभी तो इसी से काम चलाना पड़ेगा, उसके लिए हम यूज करते हैं मेक do with. ठीक है, बाद में जो भी थिंग है, जो भी चीज़ है उसको आप अटैच कर देंगे। एग्जाम्पल से अच्छे से सीखते हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल है हमारा, फिलहाल तुम इसी फोन से काम चला लो, यानी कि नए फोन नहीं ले पाएंगे अभी तो इसी फोन से काम चला लो। तो सेंटेंस में क्या आएगा, फिलहाल के लिए लगाते हैं हम for now. For now you make do with this phone. ठीक है, इसी फोन से काम चला लो, फिलहाल तुम इसी मार्कर से काम चला लो। तो for now you make do with this marker. इस तरह से कोई भी चीज आपने बोलनी है तो उसके साथ अटैच कर देना उस थिंग को, और जो स्ट्रक्चर होगा वो होगा हमारा make do with. Okay, next sentence है, फिलहाल तो तुम्हें पुरानी किताबों से ही काम चलाना पड़ेगा। अब बच्चे ने मम्मी से कहा मम्मी मुझे नई किताबें दिला दो, तो मम्मी ने बच्चे से कहा बेटा अभी तो तुम्हें इन्हीं पुरानी किताबों से काम चलाना पड़ेगा, जब पैसे होंगे तो आपको नई किताबें दिला देंगे। ऐसी काफी सारी सिचुएशन आती हैं जब हमें ऐसे सेंटेंसेस बोलने पड़ते हैं। तो सेंटेंस कैसे बनेगा, फॉर now you, अब देखो काम चलाना पड़ेगा यानी will have to, will have to make do with old books, यानी पुरानी किताबों से काम चलाना पड़ेगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, फिलहाल तो मुझे इस बोर्ड से ही काम चलाना पड़ेगा। अब काफी बार आप लोग कमेंट्स में कहते हैं मैडम बड़ा बोर्ड ले लीजिए, छोटा है, तो मैं आपसे बोलती हूँ अभी तो मुझे इसी बोर्ड से काम चलाना पड़ेगा। तो सेंटेंस कैसे बनेगा, for now I will have to make do with this board.
यानी कि इसी बोर्ड से मुझे काम चलाना पड़ेगा। इस तरह से आज की वीडियो में हमने तीन तरह से स्ट्रक्चर को बनाना सीखा। तो आप इन सेंटेंस को अपने कन्वर्सेशन में अप्लाई करेंगे। जब तक आप अप्लाई नहीं करेंगे तब तक सीखने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए अगर आपने एक स्ट्रक्चर सीखा है तो एक को ही अपने कन्वर्सेशन में यूज में लाएं। अगर आप एक सेंटेंस भी यूज में लाते तो मेरे पढ़ाना सफल हो जाता है, क्योंकि अगर आप यूज नहीं करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, वीडियो देखने से भी कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। वीडियो तो आपने काफ़ी सारे देख चुके हैं आप, बस अब बोलना है आपको, और बोलोगे तभी जब आप प्रैक्टिस करोगे और जो एक भी सेंटेंस आपने सीखा है उसको अप्लाई करोगे। ओके, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।